सोनमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप Instagram यूस करते हैं जब आप Instagram में अपनी स्टोरी को लगाने के लिए कैमरे पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है आपके सामने कुछ इस तरह से problem face करनी पड़ती है यहाँ पर जब भी आप Instagram के camera को open करेंगे Instagram application में जाकर तो आपको यह दिखाएगा Use Instagram camera, take photo and videos with the Instagram app, turn on यहाँ पर यह problem आपको face करनी पड़ती है आपके Instagram में जब भी आप story लगाते हैं तो आपको क्या करना है इस वीडियो में detail में बताऊंगा जिससे आपकी यह problem solve हो जाए तो इस वीडियो में आएं तक बने रहेगेगा वीडियो अच्छी लगे तो like कर देना और चैनल को subscribe कर लेना तो चलिए जान लेते हैं इस problem से चुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना है सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे की तरफ turn on लिखा हुआ है यहाँ पर आप click कर दीजिएगा या फिर आप यहाँ से click नहीं करना चाहते हैं तो मैं directly बता जता हूँ आप क्या करिएगा सबसे पहले आईएगा अपने mobile की setting में देन उसके बाद आपको जो है apps पर click कर लेना है apps पर click करने के बाद manage apps पर आना है यहाँ पर आपको instagram को search कर लेना है यहाँ पर instagram को search कर लेते हैं instagram आ चुका है guys अब instagram को यहाँ से click करना है click करने के बाद अब यहाँ पर आपको app permissions को option देखने को मिल जाएगा जब आप turn on पर click करोगे तो भी आपको directly इसी page पर लेकर आएगा आप settings से भी इसी page पर आ चाहेंगे आप permissions पर click करेंगे देखेंगे जितनी भी permissions होंगी उन सभी को यहाँ से allow कर देंगे देख सकते हैं दो permissions बनती इनको भी allow कर दिया है then back आ जाना है back आने के बाद देखना है आपकी problem solve होती है या नहीं होती है अगर हो जाती है तो ठीक है अगर नहीं होती है तो फिट से app info बनाने के बाद आपको यहाँ पर clear data पराना है सबसे पहले clear catch पर क्लिक करना और okay कर देना है clear catch से काम नहीं बनता फिर clear all data कर देना है यहाँ पर clear all data करना है अगर यह सब करने के बाद भी problem face करनी पड़ती है तो last final में आपको एक काम करना होगा यहाँ पर आप four stop देख सकते हैं यहाँ पर four stop पर click करना है और okay कर देना है अपने Instagram को four stop कर लेना है तो आपकी problem 100% solve हो जाएगी finally आप यह सब करने के बाद भी problem solve नहीं होती है तो एक काम आप और कर सकते हैं प्लेश्टोर पर आजाना है आपको प्लेश्टोर पर आने के बाद Instagram को search कर लेना है यहाँ पर हमें कर लेता हूँ Instagram को search मेरा net थोड़ा सा slow चल रहा है थोड़ा सा wait करेंगे Instagram को आने देंगे फिर मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं Instagram आचुका है यहाँ पर मुझे Instagram अपडेट आया हुआ है अगर मैं Instagram अपडेट नहीं करता हूँ तो हो सकता है टेक्निकल इशू होने के बज़े से मुझे प्रेवलों फेस करनी पड़ रही है यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपडेट कर लेना है अपडेट करते ही आपकी problem solve हो जाएगी आपको बागी कुछ करने की जूरहत नहीं पड़ेगी सो गाइस बस यही सब आपको करना होगा और आपकी problem solve हो जाएगी अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्म फेस करने पड़ते हैं तो में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा मैं आपके लिए कोई और सॉलूशन लेकर आओगा सब्सक्राइब आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में टिल दर बाइ टेक एल लव यू ओल